इस वीडियो में हम समझ लेते हैं कि यदि अंधे या दिव्यांग मतदाता आते हैं बूथ पर तो पीठासीन क्या करेंगे, इसको हम समझ लेते हैं। मतदान प्रक्रिया के समय यदि ऐसे वोटर आ जाते हैं जो दृष्टिबाधित हों या शारीरिक रूप से मतदान करने में सक्षम नहीं है तो ऐसे निर्वाचकों को सहायक उपलब्ध कराया जाता है, यानी कि उनको सहायक की आवश्यकता होती है। सहायक उपलब्ध कराने के संबंध में वोटर की मांग पर पीठासीन अधिकारी निर्णय लेंगे। पीठासीन अधिकारी का निर्णय है। पीठासीन अधिकारी जिसे सहायक के रूप में अनुमति प्रदान करेंगे वह 18 वर्ष का होना चाहिए। 18 या 18 वर्ष से अधिक की उसकी आयु होनी चाहिए। एक व्यक्ति अधिकतम एक वोटर का सहायक हो सकता है। सहायक उपलब्ध कराते समय सहायक से दिए गए निर्धारित प्रारूप पर घोषणा करानी होती है। ये मैं आपको भी दिखाऊंगा कौन से प्रारूप पर घोषणा करानी होती है। मतदान के उपरांत पीठासीन को ऐसे अंधे व शिथिलांग मतदाताओं की सूची प्रारूप चौदह ए पर जिन्हें साथी उपलब्ध कराया गया है बनानी होती है। ये दोनों चीज हम यहाँ देख लेते हैं। पहला तो है ये घोषणा, जो ये घोषणा है आप देख रहे होंगे, ये घोषणा रहती है। इसमें मतदान केंद्र संख्या, नाम, एड्रेस जिसका वो नाम जो साथी बन रहा है, फादर नेम, आयु जहाँ का निवासी है, पता, वोटिंग की तारीख, और यहाँ की मैं जिनका वो साथी बनता है की ओर से अपने मत का अभी लिखित किए गए मत को गुप्त रखूंगा, पूरा पता, और फिर यहाँ नीचे हस्ताक्षर कर देते हैं। इसके बाद जो सूची बनानी पड़ती है वो सूची कुछ इस तरह सी है, इस तरह से रहती है। निरक्षर और अंधे और शिथिलांग मतदाताओं की सूची, निर्वाचक का नाम, भाग संख्या और क्रम संख्या, निर्वाचक का पता, साथी का, का पूरा नाम, साथी का पूरा पता, साथी के हस्ताक्षर। इसमें यानी कि साथी और निर्वाचक दोनों की डिटेल आती है। ये जो आप देख रहे हैं ऊपर, इसको भरने के बाद यानी कि निरक्षर और शिथिलांग मतदाताओं की सूची भरने के बाद और उसकी घोषणा भरने के बाद इनको आपको असांवैधिक लिफाफों में रख कर देना होता है। यदि आपके बूथ पर कोई साथी निरक्षर, अंधे और शिथिलांग मतदाता नहीं आते हैं, जिनको ऐसी सुविधा नहीं हो रही, जिनको साथी नहीं दिया गया है, तो भी इनके जो हमें लिफाफे बनाए जाएंगे असांवैधिक लिफाफे, उनमें नील की पर्ची डालकर अवश्य बनाने पड़ेंगे, जो असांवैधिक लिफाफों में ये रखे जाते हैं। लिफाफे का नाम रहता है अंधे, नेत्रहीन या अशक्त निर्वाचकों के साथी की घोषणा और उनकी सूची, ये लिफाफे का नाम रहता है। ये अवश्य बनाना है। नहीं आते हैं साथी तो भी उसमें नील की पर्ची डालकर उसको अवश्य बनाना है।